जैसे कि हमने डिस्कस किया कि इमेज की कॉलिटी और अलिवेंसी भी मैटर करती है इसी तरह से उसकी प्लेस्मेंट भी मैटर करती है जिसना से हमने मेडा टाक्स की जब बात की थी तो हमने ये डिसाइड किया था कि अच्छे कीवर्ड और इमपॉर्टन कीवर्ड हम शुरू में लिखेंगे ताके गूगल को पता हो कि ये इमपॉर्टन चीजें पहले आ रही है क्योंकि गूगल पहले ही आने विल चीज़ों को ज़्यादा इमपॉर्टन्स देता है सेम ठियोरी अप्लाई होगी इमजिस के उपर कि अगर आपका इमजिस इमपॉर्टन है उसको पहले यूज करें उसको उपर लेकर आएं ताके गूगल उसको इमपॉर्टनस दे कि अगर वो पहले यूज हो रहा है तो इसका मतलब में भी पॉस्टिबिल्टी है कि वह जादा अच्छा या जादा इमपॉर्टन्ट आपका इमजिस है और इसी तरह से गूगल उसको मेयर करता है कि इमपॉर्टनस में वो कहां पर आ रहा है तो फॉर एक्जेंपल अगर आपने एक इमज आपको बहुत इमपॉर्टन्ट इमज है और आपको लगता है कि वो यूजर को देखना चाहिए लेकिन आपका इमज नीचे करके कहीं पेज पर पड़ा हुआ है और यूजर स्क्रोल करके वहां तक गया भी नहीं और आपका पेज क्लोस करके चला गया तो कभी भी उसको नज़र इमज नहीं आएगा जो आप चाहते थे कि उसको फॉरण नज़र आजए तो जिस तरह से आप उसको फॉरण वो इमज दिखाने के लिए उपर लगाएंगे इसी तरह से गूगल भी यह अंडर्सेंड करेगा कि उपर लगने वाला इमज जो है वो ज्यादा इमपॉर्डन्ट है प्लेस्मेंट बहुत जरूरी है आपने यह देखना है कि एक तो इंपॉर्डन्ट चीज़ें प्रॉमिनेंटल नज़र आएं उपर नज़र आएं लेकिन यह भी देखना है कि वो राइट टेक्स के गेंज नज़र आएं हमने पहले बात की कि अगर आप टेक्स जो लिखेंगे इमज के एराउड गूगल ज सको मज़र करता है लेकिन आप कौन सा टेक्स कहां लिखेंगे और उसके साथ कौन सा इमज लगाएंगे यह वाला structure अगर आपके page का है तो इसमें आप देख सकते हैं कि जहाँ जहाँ यह boxes लगे वे हैं वहाँ वहाँ basically images ने आना है तो इस wireframe में आप यह देखेंगे किस तरह से एक page का layout दिखता है normally और किस तरह से images का layout change हो सकता है तो जहाँ पर उपर बड़ा image लगा है तो इसके साथ heading भी बड़ी है उसके साथ text भी जादा बड़ा होगा तो इसके साथ ये नीचे दो images की जगा बनाई है और उसके साथ भी text लगा हुआ है लेकिन अगर मैं इसका layout change कर दूँ अगर हम इस layout को देखें तो इसमें आप देखेंगे कि एक बड़ा box लगा है जिसमें एक image आएगा और उसके साथ text आएगा important नीचे button लगा हुआ है yellow color का और फिर नीचे तीन columns हैं जिसमें तीन images आ सकते हैं और ये placement different है पहले वले image से लेकिन इसमें important बात क्या है कि images का इस्तमाल और उनके साथ जो लिखे जाने वाला text है वो properly used हुआ हुआ है इसमें कौन सा image आएगा इसमें कौन सा text लगेगा ये सारी चीज़ें vary करती है page to page आपने बिजनस के लिए या आपके client के बिजनस के लिए जो भी आप page बनाएंगे उसमें आपने ये psyche देखनी है कि user किस angle से आ रहा है यूजर क्या सोचते हुए आ रहा है और वाकि क्या expect करेगा और जो expect करेगा आप उसको फॉरण उपर दिखाएं उसके importance बिल्ड होगी उसके relevance बिल्ड होगी और वही quality भी कहलाएगी च्योंकि अगर आपने user को foreign message दे दिय जो उसको चाहिए था तो वही बात दे के वह retain करेगा आपकी website पे वह convert करेगा और जल्दी आपको result भी दे सकता है लेकिन अगर आप इन चीज़ों को नहीं ध्यान में रखेंगे तो user आएगा आपको page देखेगा और उसको अगर समझ नहीं आई उसको जल्दी कुछ नजर नहीं आया तो वह page छोड़कर जा भी सकता है